Hello everyone, this is Manoj Kumari. Welcome in my YouTube channel Maths Friend. And today we are going to start the perimeter and area of geometrical shapes. बेटा आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि ज्योमेट्रिकल शेप्स का पैरामीटर और एरिया। आज दो चीजें करेंगे हम विद एग्जाम्पल्स कि ज्योमेट्रिकल शेप्स का पैरामीटर निकालना सीखेंगे और एरिया निकालना सीखेंगे। सबसे पहले ज्योमेट्रिकल शेप लेते हैं बेटा हम ट्राइंगल। कौन सी लेते हैं? ट्राइंगल। अब ट्राइंगल कैसी शेप होती है जिसमें कितनी साइड होती है? थ्री साइड होती है, उसको क्या कहते हैं हम? ट्राइंगल कहते हैं। तो ट्राइंगल की जो शेप है कुछ इस तरह से होती है। ऐसा पॉलीगन जो थ्री लाइन सेगमेंट से बना हो उसको क्या कहेंगे बेटा हम? ट्राइंगल कहेंगे। तो अगर हमारे पास कोई भी ट्राइंगल गिवन है और उसका हमें अगर पैरामीटर निकालना है तो कैसे निकालेंगे, एरिया निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे। तो देखो, अगर ये साइड दे रखी है हमारे पास सेवन सेंटीमीटर, अगर ये दे रखी है सिक्स सेंटीमीटर और ये है हमारे पास फाइव सेंटीमीटर। इस ट्राइंगल को नाम दे दिया बेटा हमने ए बी और सी। तो इसमें एक बात करेंगे हम पैरामीटर की। किसकी बात करेंगे? पैरामीटर। तो पैरामीटर ट्राइंगल का क्या होता है बेटा? सम ऑफ ऑल साइड्स। क्या होता है? सम ऑफ ऑल साइड्स। अगर सम ऑफ ऑल साइड्स मतलब सारी साइड्स का अगर हम सम कर दें तो वो क्या कहलाता है? पैरामीटर ऑफ ट्राइंगल कहलाता है। तो देखो जैसे ये ट्राइंगल लिए हमने A B C, sum of all sides, sum of all side, तो इसका पैरामीटर क्या हो जाएगा? ए साइड कौन सी होती है जो दो पॉइंट को ज्वाइन करे, ए बी, बी सी और ए सी क्या है? साइड है। इसको हम लिख सकते हैं ए बी प्लस में बी सी और प्लस में ए सी। ए बी कितनी है बेटा हमारे पास? फाइव सेंटीमीटर। बी सी कितनी है? सेवन सेंटीमीटर और ए सी कितनी है? सिक्स सेंटीमीटर। फाइव और सेवन ट्वेल्व और ट्वेल्व सिक्स और कितने हो जाएंगे? एटीन। तो एटीन सेंटीमीटर क्या आ गया? इसका आंसर आ गया। इस ट्राइंगल का क्या आ गया? पैरामीटर आ गया। तो पहली जो शेप ली है हमने ज्योमेट्रिकल शेप कौन सी ली है? ट्राइंगल। तो ट्राइंगल का पैरामीटर क्या होता है? Sum of all sides. Second हम बात करेंगे बेटा एरिया की। किसकी बात करेंगे? एरिया। तो ट्राइंगल का एरिया होता है one upon two into base into height.
क्या होता है? One upon two into base into height. ये क्या होता है? एरिया ऑफ़ ट्राइंगल देखिए, अगर इसकी जो हाइट है ट्राइंगल की, अगर ये दे रखी है सिक्स सेंटीमीटर या एट सेंटीमीटर, हाइट कितनी दे रखी है? एट सेंटीमीटर। तो अगर हमें इसका एरिया निकालना है तो एरिया क्या हो जाएगा बेटा? इसका एरिया हो जाएगा इस ट्राइंगल का। देखो बेस क्या होता है जिस पर परपेंडिकुलर, मतलब जो 90 डिग्री का जो परपेंडिकुलर जिस भी लाइन सेगमेंट पे होता है वो क्या कहलाता है, उसका बेस कहलाता है। तो ये तो हाइट है और जिस पर ये हाइट है वो क्या है, उसका बेस है, आधार है। तो कितना आ जाएगा, one upon two into base into height. अब कैंसिल हो रहा है, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, तो ये बच गया सेवन और फोर की मल्टीप्लाई कितनी हो जाएगी बेटा, ट्वेंटी एट। और एरिया की जो यूनिट होती है वो स्क्वायर होती है, मतलब अगर सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर लगाएँगे, इस टू का मतलब होता है बेटा स्क्वायर। तो इसका जो एरिया आ गया वो कितना आ जाएगा, twenty eight centimetre square. Area की जो यूनिट होती है वो किसमें होती है, स्क्वायर में होती है। तो दो चीजें सीखी हमने, पैरामीटर ऑफ ट्राइंगल क्या होता है, सम ऑफ ऑल साइड्स, और ट्राइंगल का एरिया क्या होता है, वन अपॉन में बेस इंटू हाइट। ये एग्जाम्पल लेके मैंने आप लोगों को समझा दिया है। तो पहली शेप की, ज्योमेट्रिकल शेप की बात की हमने, ट्राइंगल। कौन सी है ये, ट्राइंगल। नेक्स्ट शेप लेते हैं बेटा हम स्क्वायर। अब स्क्वायर क्या होती है, एक ऐसी शेप होती है जिसकी ऑल साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है। जिसकी ऑल साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है। तो ऐसी शेप को हम कह, क्या कहते हैं बेटा, स्क्वायर कहते हैं। तो हम एक स्क्वायर बना लेते हैं, ये हमने बना लिया एक स्क्वायर। हमने लेट कर ली कि इसकी जो साइड है ये फाइव सेंटीमीटर है, ये भी फाइव सेंटीमीटर है, ये भी फाइव सेंटीमीटर है, ये भी फाइव सेंटीमीटर और ये भी कितनी है, फाइव सेंटीमीटर। और ये क्या है बेटा, एक स्क्वायर है। क्या है, स्क्वायर है। तो इसमें हम पहले बात करेंगे कि इसका पैरामीटर, कि पैरामीटर ऑफ स्क्वायर क्या होता है। पैरामीटर होता है बेटा इसका four multiply by side. Square का जो पैरामीटर है उसका फॉर्मूला याद हुआ बेटा, क्या होता है, फोर मल्टीप्लाई बाई साइड। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप इजीली किसी भी क्वेश्चन को कर लेते हो। तो इसमें एग्जाम्पल में ही समझा दिया है, जैसे पैरामीटर निकालें तो फोर और साइड कितनी है बेटा इसकी, फाइव है, तो फाइव से कर दो मल्टीप्लाई, तो इसका पैरामीटर हो जाएगा फोर फाइव जा ट्वेंटी और यूनिट क्या है इसकी, सेंटीमीटर। तो ट्वेंटी सेंटीमीटर क्या आ गया इसका पैरामीटर आ गया किसका, स्क्वायर का। तो स्क्वायर का पैरामीटर क्या होता है बेटा, फोर मल्टीप्लाई बाई साइड।
सेकंड सेकंड बात करते हैं इसका एरिया। तो एरिया ऑफ स्क्वायर होता है बेटा side multiply by side. Area of square क्या होता है बताओ? Side multiply by side. Area of square होता है साइड मल्टीप्लाई बाय साइड। अब इसी से करते हैं हम, इसका एरिया निकालते हैं। स्क्वायर का साइड कितनी दे रखी है? फाइव सेंटीमीटर। तो five multiply by five, side कितनी है? फाइव, तो side, side into side, five into five कितना हो जाएगा बेटा? ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। ध्यान रहे एरिया की जो यूनिट होती है उसमें मीटर हो, सेंटीमीटर हो, डेसीमीटर कुछ भी हो, उसके ऊपर लगेगा ये छोटा सा जो टू है, इसको बोलते हैं बेटा स्क्वायर। तो इसका जो आंसर है वो कितना आ गया? ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये फॉर्मूले लर्न हो बेटा। पैरामीटर ऑफ स्क्वायर क्या होता है? Four into side. Area of square क्या होता है? Side into side. ये एग्जाम्पल लेके मैंने आप लोगों के लिए अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं ताकि इनके पैरामीटर और एरिया आपको अच्छे से समझ आ जाए। नेक्स्ट ज्योमेट्रिकल शेप लेते हैं बेटा हम रेक्टेंगल। अब रेक्टेंगल क्या होती है? एक ऐसी क्वाड्रिलेटरल जिसमें अपोजिट साइड्स क्या होती है? इक्वल होती है। जिसमें अपोजिट साइड्स क्या होती है? इक्वल होती है, तो उसको क्या कहते हैं हम? क्वाड्रि रेक्टेंगल कहते हैं। और इसका ईच एंगल होता है नाइन्टी डिग्री। ईच एंगल कितना होता है बेटा? नाइन्टी डिग्री। किसका? रेक्टेंगल का। तो इसकी शेप कुछ इस तरह से होती है। इसको थोड़ा सा ये होगी रेक्टेंगल। ये जो शेप है बेटा ये किसकी है? रेक्टेंगल की। इसमें अपोजिट साइड्स क्या होती है? इक्वल होती है। हमने ले, लेट कर ली कि जो लेंथ है वो कितनी है? सेवन सेंटीमीटर, और ब्रेड्थ इसकी चौड़ाई है कितनी सेंटीमीटर है? फोर सेंटीमीटर। तो ये, ये इसके पैरेलल है बेटा, ये सेवन सेंटीमीटर है तो ये भी कितनी होगी? सेवन सेंटीमीटर। ये फोर है तो ये भी कितनी होगी? फोर सेंटीमीटर। और ये क्या बना ली हमने? रेक्टेंगल। रेक्टेंगल क्या होती है? एक ऐसे क्वाड्रिलेटरल होती है जिसमें अपोजिट साइड्स इक्वल होती है और ईच एंगल कितने डिग्री का होता है बेटा? नाइन्टी डिग्री का होता है। ईच एंगल कितने डिग्री का होता है? नाइन्टी डिग्री का होता है। उसको क्या कहते हैं हम? रेक्टेंगल। तो इसमें हम एक बात करेंगे किसके? पैरामीटर की। अब पैरामीटर का मैं फॉर्मूला बताती हूँ।
PERIMETER. तो PERIMETER का फॉर्मूला होता है बेटा इसका टू ब्रैकेट एल प्लस में बी। टू इसको ब्रैकेट को बेटा इनटू, क्योंकि ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई होता है और मल्टीप्लाई को इनटू बोल सकते हैं। तो PERIMETER ऑफ रेक्टेंगल होता है टू इंटू लेंथ प्लस में ब्रेड्थ। PERIMETER ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला याद हुआ बेटा, क्या होता है? टू इंटू लेंथ प्लस में ब्रेड्थ। अब देखो इसकी लेंथ और ब्रेड्थ हमने ले लिया है, तो इसका PERIMETER क्या होगा? टू ब्रैकेट लेंथ, लेंथ कितनी है? लेंथ मतलब लंबाई कितनी है? सेवन। ब्रेड्थ कितनी है बेटा? फोर, तो फोर, तो कितना जाएगा? टू, और ये सेवन और फोर कितने हो जाएँगे? इलेवन। ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई, टू को इलेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना जाएगा? ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। तो पी आ जाएगा, PERIMETER आ गया हमारा ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। तो इस फॉर्मूले का अप्लाई करते हुए हम क्या निकाल सकते हैं इसका PERIMETER। सेकंड, ये तो फर्स्ट हो गया। सेकंड इसमें एरिया की बात करेंगे कि रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है। रेक्टेंगल का एरिया होता है बेटा length multiply by breadth. Rectangle का एरिया क्या होता है? लेंथ मल्टीप्लाई बाई ब्रेड्थ। तो लेंथ को ब्रेड्थ से मल्टीप्लाई करते तो क्या आ जाता है? Area of rectangle. Example हम यही ले रहे हैं, इसका निकाल रहे हैं हम एरिया। लेंथ कितनी है? सेवन। लेंथ कितनी है? सेवन, और ब्रेड्थ कितनी है बेटा? फोर। तो सेवन फोर जा कितना होता है? ट्वेंटी एट और सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस फिगर का जो एरिया है वो कितना आ गया? ट्वेंटी एट मीटर स्क्वायर। ये क्या आ गया इसका आंसर। ये जो है ये क्या कहलाती है बेटा? लेंथ कहलाती है, और ये क्या कहलाती है? ब्रेड्थ कहलाती है। तो PERIMETER ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला याद हुआ बेटा? टू इंटू लेंथ प्लस में ब्रेड्थ। और एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है? Length into breadth. ये एग्जाम्पल लेके मैंने आप लोगों के लिए अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं। नेक्स्ट ज्योमेट्रिकल फिगर लेते हैं बेटा हम सर्कल। तो सर्कल क्या होता है? क्लोज राउंड फिगर। एक क्लोज राउंड फिगर को क्या कहते हैं हम? सर्कल कहते हैं। ये इसका क्या कहलाता है? सेंटर, इसको नाम दे दिया ओ। और सेंटर से सर्कल पर कोई भी लाइन ज्वाइन कर दे तो वो क्या कहलाती है? रेडियस। तो ओ ये क्या है? इसकी रेडियस है। तो सर्कल के PERIMETER की बात करें हम, किसकी बात करें? PERIMETER की। तो PERIMETER ऑफ सर्कल जो होता है, PERIMETER, PERIMETER कह दो बेटा, या सर्कमफेरेंस, क्या कह दो? सर्कमफेरेंस। इसका फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई आर। क्या होता है? टू पाई आर। कि PERIMETER या सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल क्या होती है? टू पाई आर। तो PERIMETER कह दो, मोस्टली आपको यही मिलेगा सर्कमफेरेंस। तो सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल होती है टू पाई आर. अगर इसकी रेडियस हमने ले ली सेवन सेंटीमीटर, इसकी रेडियस कितनी ले ली? सेवन सेंटीमीटर, और इसका हमें निकालनी है सर्कमफेरेंस।
सरकमफेरेंस को कैपिटल सी से डिनोट कर रहे हैं हम। सर्कल की फॉर्म में इसको पैरामीटर कम कह के हम सरकमफेरेंस ही कहेंगे। तो टू पाई की वैल्यू लेते हैं बेटा twenty two by seven. Pi की वैल्यू कितनी होती है? ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन। तो पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन, रेडियस रेडियस कितनी है? सेवन। सेवन से सेवन कैंसिल, ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? फोर्टी फोर सेंटीमीटर। तो इसकी जो सरकमफेरेंस है वो कितनी आ जाएगी? फोर्टी फोर सेंटीमीटर। ये क्या आ जाएगा आंसर। अगर हमें इसका एरिया निकालना हो, किसका? सर्कल का। एरिया का फॉर्मूला होता है बेटा pi r square. Area of circle क्या होता है? Pi r square. Area of circle क्या होता है? Pi r square. अब इसी एग्जाम्पल से लेते हैं, पाई की वैल्यू कितनी होती है? ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन। रेडियस कितनी है? सेवन। तो seven multiply by seven, seven से सेवन कैंसिल, ट्वेंटी टू को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? वन फिफ्टी फोर और ये सेंटीमीटर स्क्वायर कितना आ जाएगा? वन फिफ्टी फोर। एरिया निकाल रहे हैं तो एरिया की यूनिट क्या होती है? सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस तरह से एरिया आ गया, कितना आ जाएगा? One fifty four centimetre square. ये हम एरिया निकाल रहे थे, एरिया कितना आ गया? One fifty four centimetre square. ये क्या आ गया इसका आंसर। तो आज की इस वीडियो में हमने कुछ ज्योमेट्रिकल शेप्स की बात की है, ट्रायंगल ली है, स्क्वायर लिया है, रेक्टेंगल ली है और सर्कल ली है। इनके हमने दो चीज़ें डिस्कस की है कि इनका पैरामीटर कैसे निकालते हैं और एरिया कैसे निकालते हैं। तो आप जो भी एग्जाम देते हो, जैसे नवोदय वगैरह के जो भी एग्जाम देते हो, तो उसमें इस टाइप के क्वेश्चन बेटा आपको ज़रूर मिलते हैं। इनमें आपको एक मेन बात याद रखनी है कि आपको सबसे पहले इन ज्योमेट्रिकल शेप्स की जो शेप है आपके माइंड में होनी चाहिए, इनका मेन जो है फॉर्मूला पता होना चाहिए कि पैरामीटर क्या होता है, सरकमफेरेंस क्या होती है, एरिया क्या होता है। अगर ये चीज़ें आपको क्लियर है तो बस आप फॉर्मूला पुट करके इस टाइप के क्वेश्चन को ईजिली सोल्व कर सकते हो। और मैंने जितना इजी हो सकता है उसमें आप लोगों को समझाने की कोशिश की है एंड I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा बेटा। अगर चैनल पर नए आए हो, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा।